दोस्तों आज मैं आपको खीरा खाने के कुछ फायदे बताऊंगा तो वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा तो चलिए शुरू करते हैं शरीर को हैडरेट रखने के साथ ही तोचा की खुबसूरती तक कई अनमोल गुडों का खजाना है खीरा दोस्तों खीरे की सबसे बड़ी खासियत है कि इसमें 80% पानी पाय जाता है खीरा प्यास को बुझाता है और शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है ये शरीर के आंत्री कंगो और तोचा की गहराई से सफाई करता है इसके अलावा तोचा की जलन और टैनिंग को भी कम करता है खीरा का भेतरिन गुड़ है आँखो को ठंडा परदान करना फ्रीज में रखे खीरे को काट कर आँखो पर रखने से आँखो की ठकान मिट जाती है इसके स्लाइस को आँखो की पलकों के उपर रखने से आँखो को ठंडक मिलती है खीरा खाने से दिल में जलन कम होती है ये शरीर के जहरीले तत्तों को बाहर निकालने में मदद करता है हमें प्रति दिन कुछ विटामिन्स लेना बहुत जरूरी होता है जैसे की विटामिन A, B और C हमें नियमित लेना चाहिए खीरा अकेला हमें प्रति दिन के विटामिन्स देता है खीरे के छिलके में विटामिन C होता है साप सूतरी, चिकनी और चमकदार तोचा चाहिए तो आप खीरे से अवश्य दोस्ती कीजिए खीरा में प्रोटेशियम, मैगनेशियम और सिलिकॉन अत्यदिक मात्रा में पाया जाता है ये तत्वे तोचा के लिए बहुत जरूरी होते हैं खीरा वजन भी कम करता है, जो लोग अपना वजन घटाना चाहते हैं वे सूप और सलाद में खीरा का सेवन कर सकते हैं क्योंकि खीरा में जलकी मात्रा अधिक होती है, जबकि कैलोरी नहीं होती है इसलिए ये जल्दी पेट को त्रिप्त करती है खीरा में फाइबर पाये जाते हैं, जो खाना पचाने में मददगार होते हैं आप कपज से परिशान है तो रोजाना खीरा खाएं, ये कपज के लिए कारगर दबाई है खीरा कैंसर से लड़ता है, खीरा खाने से कैंसर होने का अशंगा कम होती है खीरे में मजूद तक तो सिलिशिया, बालो और नاخुनों में चमक लाता है और उन्हें मजबूत बनाता है अगर आप खीरा का इस्तेमाल अपने स्किन केर रूटीन में करते हैं तो तोचा संबंधी सारी समस्याएं धीरे-धीरे कम हो जाती हैं डायबेटीस के मरीजों को थोड़ा कम और हलका भोजन लेने की सलाह दी जाती है ऐसे में बार-बार भूख महसूस होती है इस सेचुएशन में खीरा खा कर भूख मिटाया जा सकता है पीलिया, प्यास, शरीर की जलन, तोचा रूख, छाती में जलन और एसी डिटी में खीरा काफी फायदेमंद होता है तो दोस्तों ऐसी जनकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद